तो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे बी एस 6th Semester के sociology के सेकेंड पेपर के mcq टाइप के क्वेश्चन एंड आंसर के बारे में। वीडियो काफ़ी हेल्पफुल है आप सभी के लिए। यदि आपकी परीक्षा B S 6th Semester की होने वाली है और आपका सब्जेक्ट sociology है और सेकेंड पेपर की परीक्षा है और आपकी यूनिवर्सिटी में mcq बेस पे परीक्षा होने वाली है, यानी कि ऑब्जेक्टिव, ठीक है, तो उन सभी छात्र व छात्राओं के लिए महत्वपूर्ण है ये वीडियो, चाहे आपका सब्जेक्ट मेजर हो या फिर माइनर हो, सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। तो आज की इस वीडियो का जो सबसे पहला और प्रथम प्रश्न है कि अखिल भारतीय महिला सम्मेलन ए आई डब्ल्यू सी 1927 में शुरू किया गया था, किस चीज़ के लिए शुरू किया गया था? तो ध्यान रखेंगे ये शुरू किया गया था, आ, यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन दिए जाएँगे, जो सही होगा उसे आपको टिक करना होगा। तो इसकी जो शुरुआत है या फिर ये शुरू किया गया था महिलाओं को शिक्षा, ठीक है, महिलाओं को शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए, ताकि महिलाएँ भी पुरुष के तुलना में उनके बराबर तो कम से कम हो ही जाएँ शिक्षा के मामले में, और महिलाओं को हर क्षेत्र में बढ़ावा देने के लिए कार्य दिन प्रतिदिन सरकार करती रहती है। और ये जो सम्मेलन किया गया था 1927 में, ये किया गया था शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए, वो भी महिलाओं के लिए, क्योंकि पहले क्या था, आज के काफ़ी पचास साठ सत्तर साल पहले तो हालाँकि शिक्षा तब इतनी मतलब मैंडेटरी नहीं थी, हर कोई शिक्षा नहीं ग्रहण कर पाता था, ठीक है, और जिसमें से पुरुष तो मान लीजिए थोड़ा बहुत पढ़ लेते थे, लेकिन महिलाओं की संख्या बिल्कुल जीरो के बराबर थी, ठीक है। तो इसलिए महिलाओं को शिक्षा का बढ़ावा दिया गया और इसका सम्मेलन इसीलिए किया गया था भारतीय सॉरी अखिल भारतीय सम्मेलन का, ठीक है, 1927 में। ध्यान रखेंगे, बहुत ही कॉमन, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है। और नेक्स्ट प्रश्न है कि अखिल भारतीय महिला सम्मेलन कब शुरू किया गया था? तो अभी मैंने आपको उत्तर बताया ही, ठीक है, ये 1927 में शुरू किया गया था। जैसे क्वेश्चन आ जाए तो आपको इसी प्रकार इसका उत्तर लिखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चिपको आंदोलन किस स्थान से शुरू किया गया था? एक आंदोलन था जिसका नाम था चिपको आंदोलन, और ये आंदोलन जो है ये शुरू किया गया था गढ़वाल हिमालय से। इस बात को ध्यान रखेंगे, चिपको आंदोलन अगर क्वेश्चन आता है तो आपको तुरंत ध्यान रखना, गढ़वाल हिमालय से इसकी शुरुआत की गई थी। अगला प्रश्न है कि चिपको आंदोलन आंदोलन था, किस प्रकार का आंदोलन था, किस चीज़ के लिए चलाया गया था, ठीक है। चिपको आंदोलन जो था वो किस चीज़ के लिए चलाया गया था, इसका रीजन क्या था, तो ध्यान रखेंगे ये चलाया गया था वन संरक्षण, ठीक है, संरक्षण आंदोलन, मतलब कि वन जो जंगल होते हैं उन सभी के संरक्षण के लिए ये आंदोलन चलाया गया था, जिसको चिपको आंदोलन के नाम से प्रसिद्धि मिली। अगला प्रश्न है भैया कि पारिस्थितिकी अस्थायी अर्थव्यवस्था है, ये कथन किसका है? एक पंक्ति है, एक लाइन है जो है पारिस्थितिकी अस्थायी अर्थव्यवस्था है, ये कौन से विद्वान ने लाइन कही थी, ये कौन सी विद्वान ने कथन कहा था इन ऑप्शनों में से? तो सही उत्तर इसका आ जाएगा अस्लोगन। अस्लोगन के द्वारा ये पंक्ति या फिर एक लाइन कही गई थी, ध्यान रखेंगे, ठीक है, ठीक है, परिस्थिति की अस्थायी अर्थव्यवस्था है। अगला प्रश्न है कि वर्ष 1917 में बनी भारतीय महिला संस्था की पहली अध्यक्ष कौन थी? 1917 में बनी भारतीय महिला संस्था की पहली अध्यक्ष थी, उनका क्या नाम था? बहुत ही पॉपुलर, बहुत ही कॉमन क्वेश्चन, आप सभी अच्छे जानते भी होंगे, नहीं जानते तो जान लीजिए, बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, वो आने वाले दिनों में परीक्षा में फंसेगा भी, ठीक है। एनी बेसेंट, कौन थी? एनी बेसेंट, ध्यान रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ। अगला क्वेश्चन कि भारतीय महिला संघ की स्थापना कब हुई थी? भारतीय महिला संघ की शुरुआत या फिर आप लोग कह सकते हैं स्थापना, किसी चीज़ की स्थापना की जाती है वो कब हुई थी, कब से इसकी शुरुआत हुई थी, कब स्थापना की गई थी इसकी? तो ध्यान रखेंगे इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 1917 में इसकी स्थापना हुई थी। ए नंबर सही उत्तर होगा। बहुत ही पॉपुलर, बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है। अब आपने जान तो लिया भारतीय महिला संघ की स्थापना आ, किस सन में हुई थी, लेकिन अब क्वेश्चन ये भी उठता है कि कहाँ पर इसकी स्थापना हुई थी। तो ध्यान रखेंगे इसका सही उत्तर हो जाएगा मद्रास। मद्रास में भारतीय महिला संघ की स्थापना हुई थी और वो समय था 1917 का, ये भी ध्यान रखना है। बहुत ही सिंपल और बहुत ही हार्ड लेवल क्वेश्चन है। अगला प्रश्न है कि भारतीय महिला संघ की स्थापना किसने की थी? ये भी क्वेश्चन यहाँ पर उठता है कि भैया कहाँ पर हुई थी, किस सन में हुई थी और किसने की थी, ठीक है, या फिर किसके अगुवाई में हुई थी, ये भी क्वेश्चन बनता है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एनी बेसेंट और मार्गरेट काजिंस और जीना राजा दास, इन सभी की अगुवाई में इसकी स्थापना की गई थी, इस बात को ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि भारतीय महिला संघ द्वारा प्रकाशित पत्रिका थी। भारतीय महिला संघ द्वारा प्रकाशित पत्रिका का क्या नाम था? तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर स्त्री धर्म, स्त्री धर्म एक पत्रिका थी, ठीक है, और ये प्रकाशित की गई थी, ध्यान रखेंगे, भारतीय महिला संघ के द्वारा। बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है। अगला कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष की बात हो रही, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, तो ध्यान रखेंगे वो थी एनी बेसेंट, ठीक है, कौन थी? एनी बेसेंट। आप लोग नाम ने सुना होगा और अच्छे से भी जानते होंगे क्योंकि ये आप लोग आठवीं, नौवीं, दसवीं क्लास से पढ़ते आ रहे हैं। अगला प्रश्न है कि भारत में कोकिला के नाम पे जाना जाता है कौन से, मतलब कि किसको कोकिला के नाम पे जाना जाता है, भारत की कोकिला के नाम से कौन जाना जाता है, ठीक है, तो ध्यान रखेंगे सरोजनी नायडू जी भारत की कोकिला के नाम से जानी जाती हैं। ए नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि मैडम ब्लावात्स्की, ठीक है, मैडम ब्लावात्स्की ने थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना, ठीक है, कब किया था, किस सन में किया था? तो ध्यान रखेंगे इसकी स्थापना जो है वो 1875 में की गई थी। कब की गई थी? 1875 में। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन, ध्यान रखेंगे। अगला कि आयु अधिनियम कब पारित किया गया था, यानी कि उम्र वाला, ठीक है, आयु अधिनियम कब पारित किया गया था कि किस उम्र में या फिर किस एज में आप की कोई मतलब कार्य कर सकते हैं या फिर मेच्योर हैं, इस चीज़ से संबंधित आयु यानी उम्र के अधिनियम ये वाला कब पारित किया गया था अधिनियम? तो ये किया गया था अट्ठारह सौ इक्यानबे में। इस बात को ध्यान रखेंगे कब किया गया था, अट्ठारह सौ इक्यानबे। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है। अगला प्रश्न है कि 1910 में इलाहाबाद में पहली बार बैठक करने वाली भारत की महामंडल की स्थापना किसने की थी? तो जिसने की थी उनका नाम था सरला देवी चौधरानी। सी नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि अखिल भारतीय महिला सम्मेलन की स्थापना किस सन में हुई थी? तो अखिल भारतीय महिला सम्मेलन की स्थापना जो हुई थी, आप लोग अच्छे से जानते हैं, नहीं जानते तो बताइए कमेंट सेक्शन में, और जानते हैं तब भी बताइए। चलिए आप लोग इसका रिसर्च करके इसका उत्तर सही बताइए अगर मालूम है तो। उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर उन्नीस सौ कौन सा छब्बीस, ठीक है, 1926 में इसकी स्थापना हुई थी। और ये जो सम्मेलन है, ठीक है, स्थापना तो हो गई थी 1926 में, और लेकिन अखिल भारतीय महिला सम्मेलन हुआ था 1927 में। स्थापना 1926 में हुई, लेकिन जो ये सम्मेलन हुआ था 1927 में हुआ, इस बात को भी ध्यान रखेंगे, ठीक है। अगला कि विनोदिनी दासी अठारह से 1941 डॉट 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 में भारत की एक अग्रणी हस्ती थी, कौन सी? हिंदी रंगमंच, बंगाली रंगमंच, मराठी या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ध्यान रखेंगे विनोदिनी दासी अठारह सौ तिरसठ से 1941 से, ठीक है, 1941 तक बंगाली रंगमंच में भारत की एक अग्रणी हस्ती थी। सही उत्तर इसका हो जाएगा ब नंबर। अगला प्रश्न है कि गुलामगिरी नाम की पुस्तक के लेखक कौन है? पुस्तक का नाम जिसका नाम है गुलामगिरी, और ये जो पुस्तक है इसके जो लेखक हैं उनका नाम है ज्योतिराव फूले, ठीक है, ये नंबर सही उत्तर होगा। अगला है कि ज्योतिराव फूले का जन्म कब हुआ था? तो ज्योतिराव फूले का जो जन्म है वो 1827 को हुआ था, याद रखेंगे, ये नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि सत्यशोधक समाज की स्थापना किस सन में हुई थी? तो सत्यशोधक समाज की जो स्थापना है वो हुई थी 1873 में। आपको इसी तरह बहुत सारे ऑप्शन दिए जाएंगे, जो सही होगा उसे ही आपको टिक करना होता है, इस बात को भी ध्यान रखेंगे। तो इसका सही जवाब होगा 1873।
अगला है कि ज्योतिराव फूले ने गुलामगिरी नामक एक पुस्तक कब लिखी थी? तो ज्योतिराव फूले ने गुलामगिरी एक पुस्तक थी और इसकी जो आ, मतलब किस सन में इन्होंने इसकी लिखी थी, मतलब कि लिखा था, तो ध्यान रखेंगे इन्होंने लिखा था अट्ठारह सौ तिहत्तर में। सही जवाब ए नंबर होगा, ध्यान रखेंगे। और एक मिनट एक मिनट, सत्य शोधक की बात हुई, ज्योतिराव फुले ने गुलामगिरी नामक पुस्तक कब लिखी थी? तो जो लिखी थी इन्होंने वो लिखी थी अट्ठारह सौ तिहत्तर में, सही जवाब होगा, ठीक है, याद रखेंगे। अगला कि उन्नीस सौ बानबे में किस राज्य की महिला, उन्नीस सौ बानबे का जो समय था उस समय किस राज्य की महिलाओं ने अरक विरोधी आंदोलन शुरू किया था या फिर शुरू किया गया था? तो उन्नीस सौ बावन बानबे में महिलाओं ने एक अरक विरोधी आंदोलन शुरू किया था और वो महिलाएँ जो थी वो आंध्र प्रदेश की निवासी थी। ए नंबर सही उत्तर होगा। तो आंध्र प्रदेश की जो महिलाएँ थी उनके द्वारा ये आंदोलन चालू किया गया था, अरक विरोधी आंदोलन। अगला कि अरक विरोधी आंदोलन कब हुआ था? तो अरक विरोधी जो आंदोलन हुआ था वो हुआ था उन्नीस सौ बानबे में, इस बात को ध्यान रखेंगे, ए नंबर सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन है कि पाक्षिक समाचार पत्र खबर लहरिया जो महिलाओं के एक समूह द्वारा संचालित किया जाता है वह उत्तर प्रदेश के कौन से क्षेत्र में प्रारंभ हुआ है? तो ये जो हुआ था उत्तर प्रदेश के चित्रकूट से प्रारंभ हुआ था, बी नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि खबर लहरिया भारत एक स्थानीय समाचार पत्र, इसकी शुरुआत किस सन में हुई थी? तो इसकी जो शुरुआत है वो हुई थी 2002 में, सही जवाब ए नंबर होगा, सही उत्तर ध्यान रखेंगे। अगला है कि थान थाई पेरियार ने ए, सुया मरिया लाई सम्मेलन में महिलाओं के कल्याण के लिए प्रस्ताव कहाँ पारित किए? तो उन्होंने जो प्रस्ताव पारित किए थे या तो उन्होंने किया था चंगलपेट में। कहाँ किया था? चंगलपेट में, डी नंबर सही उत्तर होगा। अगला है कि वर्ष अट्ठारह सौ निन्यानबे में पूना में किनके द्वारा विधवा श्रम की स्थापना की गई थी? तो विधवा श्रम की जो स्थापना है वो कार्वे के द्वारा की गई थी, जो कि प्रमुख विद्वान और आ, हमारे समाजशास्त्री भी हैं। इनके द्वारा ही अट्ठारह सौ निन्यानवे पूना में विधवा आश्रम खोलने की व्यवस्था की गई थी, ठीक है, ध्यान रखेंगे, स्थापना की गई थी। अगला कि कलकत्ता फीमेल जुबेना, ठीक है, जु juvenile society, female juvenile society की स्थापना निम्न में से किसका योगदान रहा है? मतलब इसमें, इस सोसाइटी में, इस सोसाइटी की स्थापना में किसका योगदान रहा है? इन ऑप्शन में से सही उत्तर कौन सा होगा? तो ध्यान रखेंगे इसका सही उत्तर हो जाएगा option number A, Radhakant Dev का सहयोग रहा है, योगदान रहा है, ए नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि जिस एक्ट द्वारा चौदह वर्ष से कम आयु की कन्या को विवाह वर्जित कर गया, मतलब कि किस एक्ट द्वारा चौदह वर्ष से कम आयु की कन्या को विवाह वर्जित कर कर दिया गया, तो वो कौन सा एक्ट है? तो ध्यान रखेंगे उस एक्ट का नाम है, ध्यान रखेंगे शारदा एक्ट और नेटिव मैरिज एक्ट। इसलिए सही उत्तर इसका डी हो जाएगा क्योंकि ए भी सही है और सी भी, इसलिए सही उत्तर इसका हो जाएगा डी नंबर, क्योंकि ए सी दोनों सही हैं और उसमें ऑप्शन भी दिए गए हैं लास्ट में डी में ए और सी, इसलिए वही होगा। अगला है कि अट्ठारह सौ बहत्तर में पारित, ठीक है, अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में पारित नेटिव मैरिज एक्ट के अनुसार कितने वर्ष से कम उम्र की कन्याओं का विवाह वर्जित कर दिया गया? ठीक है, तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चौदह वर्ष की आयु, ठीक है, विवाह वर्जित कर दिया गया था। ठीक है, महिलाओं का विवाह जो है वो चौदह वर्ष की आयु से कम वर्जित कर दिया गया था। अगला प्रश्न है कि सम्मति आयु अधिनियम किस वर्ष पास हुआ? तो सम्मति आयु अधिनियम जो पास हुआ था वो था अट्ठारह सौ इक्यानवे में। सी नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि सम्मति आयु अधिनियम के द्वारा कितने वर्ष के कम उम्र की कन्याओं के विवाह पर पाबंदी लगा दी गई थी? तो अगर आप इस उम्र से कम है तो इसके लिए पाबंदी लगा के दी गई थी, तो वो वर्ष है बारह। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न है कि शारदा एक्ट किस वर्ष पारित हुआ? बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है भी ये। तो शारदा जो एक्ट है वो पारित हुआ था उन्नीस सौ उनतीस में, सॉरी उन हाँ उन्नीस सौ उनतीस में पारित हुआ था। डी नंबर सही जवाब होगा। अगला कि शारदा एक्ट किस वर्ष लागू हुआ था? आपने ये जाना कि शारदा एक्ट किस वर्ष पारित हुआ था, तो आपने जाना आ, पारित हुआ था ये उन्नीस सौ उनतीस में। लेकिन ये शारदा एक्ट किस वर्ष लागू किया गया था? तो ये लागू किया गया था उन्नीस सौ इकतीस में, यानी कि दो वर्ष बाद। अगला प्रश्न है कि निम्न में से किसको भारतीय क्रांतिकारी आंदोलन की दादी बोला जाता है? तो ये जो बोला जाता है ये बोला जाता है मैडम कामा के लिए, इसलिए सही उत्तर इसका हो जाएगा डी नंबर सही। अगला कि कौन अनुशीलन समिति के संस्थापक सदस्य थे? तो अनुशीलन समिति के संस्थापक सदस्य जो थे उनका नाम था पी मित्रा। सी नंबर सही उत्तर होगा। अगला है कि किसने लंदन में कर्जन वाइली की हत्या की थी? तो उनका नाम है, ध्यान रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मदन लाल ढींगरा ने लंदन में कर्जन वैली की हत्या की थी। अगला क्वेश्चन है कि गदर पार्टी की स्थापना किस जगत पर हुई थी? तो गदर पार्टी की स्थापना जो है वो ध्यान रखेंगे सैन फ्रांसिस्को जगत पर हुई थी। कहाँ पर हुई थी? गदर पार्टी की स्थापना सैन फ्रांसिस्को जगत पर हुई थी, इस बात को ध्यान रखेंगे। ए नंबर सही उत्तर होगा। तो इसी प्रकार आपको आपकी परीक्षा में क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो आज की इस वीडियो में कुछ मैंने बेसिक क्वेश्चन आपको करीब करीब चालीस के करीब मैंने आपको बताए। I hope आपको थोड़ा बहुत तो समझ में आया होगा। कुछ क्वेश्चन इस वीडियो से आपकी परीक्षा में जरूर देखने को मिलेंगे। इसी तरह डेली बाई डेली में आपकी एग्जाम की तैयारी कराते रहेंगे। बस आप डेली क्लास वॉच करिए। ये आपका अपना ही चैनल success2u है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि सभी वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। बाकी मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, जब तक के लिए जय हिंद।